विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम बात करेंगे B A B S C B com B B A B C A B H S C तृतीय वर्ष यानी कि फाइनल ईयर THIRD Year का आपका FOUNDATION COURSE यानी आधार पाठ्यक्रम का तीसरा पेपर, जिसका नाम है personal development and characters building यानी व्यक्तित्व विकास एवं चरित्र निर्माण according to new education policy for MP college student यानी मध्य प्रदेश के कॉलेजों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए नई शिक्षा नीति के अनुसार पेपर FOUNDATION COURSE का थर्ड जो पेपर है उसकी थर्ड यूनिट का पार्ट फर्स्ट हम देखने वाले हैं। सिलेबस इस प्रकार दिया हुआ है: नैतिक और आत्मिक विकास, सुख प्रसन्न और आनंद में अंतर, Ashtanga Yoga, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान और समाधि, कर्मयोग, भक्ति योग, ज्ञान योग के जीवन में स्वेच्छानुसार निरंतरता। तो इतने टॉपिक इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। इसके बाद में इसका जो सेकंड पार्ट आएगा, यूनिट थर्ड का सेकंड पार्ट, उसमें हम देखेंगे भारतीय कला गणना, मातृभाषा और भारतीय ज्ञान परंपरा का स्वाभिमान और चिंतन, महापुरुषों का जीवन चरित्र पठन, सेवा, सहिष्णुता, परोपकार, समर्पण और आत्मपरीक्षण का अभ्यास और स्वावलंबन। विद्यार्थियों, सबसे पहले तो हम थोड़ा सा थ्योरी देख रहे हैं, उसके बाद हम चलेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की ओर। आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर सुख, प्रसन्नता और आनंद में क्या अंतर है। बहुत शानदार टॉपिक है। इस टॉपिक को आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। प्रसन्नता इस पर निर्भर करती है कि आपने अपने आप को किस बात में, किस चीज से प्रसन्न रखना सिखा दिया है। प्रसन्नता स्थिति सापेक्ष है, संयोग सापेक्ष है और प्रसन्नता सदा निर्भर करती है किसी घटना पर, किसी वस्तु पर, किसी व्यक्ति पर और किसी विचार पर। ये सब न हो तो आप प्रसन्न नहीं हो सकते हैं। यही कारण है कि एक घटना जो एक व्यक्ति के लिए प्रसन्नता का कारण होती है, दूसरे व्यक्ति के लिए अप्रसन्नता का या दुख का भी कारण हो सकती है। एक ही घटना एक व्यक्ति के लिए भी प्रसन्नता का कारण है तो थोड़ी देर बाद वो विषाद का कारण भी हो सकती है। वो आपकी स्थिति यानी पोजीशन और कंडीशन पर डिपेंड करता है, आपने आपको क्या बना लिया है। जैसे मक्खी को गुड़ में प्रसन्नता है, हत्यारे को हत्या में प्रसन्नता है, शराबी को शराब में प्रसन्नता है, कामी को काम में प्रसन्नता है, लोभी को दाम में प्रसन्नता है, और आनंद है प्रसन्नता के तनाव से मुक्त हो जाना। तो आनंद क्या है? तो आनंद यह है कि प्रसन्नता के तनाव से भी मुक्त हो जाना, उसे आनंद कहा गया है। प्रसन्नता हमेशा एक ख्वाहिश है, एक मांग है, मुझे प्रसन्न होना है, आनंद होना है। इस मांग से ही मुक्त हो जाना है कि मुझे प्रसन्न होना है। आनंद है बिल्कुल निर्भर हो जाना है, कुछ चाहिए नहीं स्वयं को दिलासा देने के लिए, कुछ चाहिए नहीं स्वयं को पूरा करने के लिए, कुछ चाहिए नहीं अपने से जोड़ने के लिए। जो ही स्थिति उसी में हम साबुत है, सलामत है, पूर्ण है, ये आनंद है। प्रसन्नता चीज मांगती है।
घटना मांगती है, आनंद नहीं माँगता है। बेशर्त है और प्रसन्नता धोखा देती है, लगातार नहीं टिकी रहती है और आनंद चूंकि बेशर्त होता है। कहने का मतलब सीधा सा है कि आनंद के लिए कोई शर्त नहीं है, कोई कंडीशन नहीं, कंडीशन नहीं है, पर प्रसन्नता के लिए हमेशा कंडीशन रहती है। इसलिए लगातार हो सकता है प्रसन्नता की शुरुआत भी दुख से है और अंत भी दुख से है। तुम अगर दुखी नहीं हो तो तुम खुश नहीं हो सकते, और जितना गहरा तुम्हारा दुख है, खुश होने की तुम्हारी संभावनाएं उतनी ही बढ़ गई हैं। तुम्हारा बच्चा मिलना, मिल नहीं रहा है दो घंटे से, तुम्हारे दिमाग में तूफान चल रहा है, तुम बोरा गए हो, पगला गए हो, दो घंटे से कोई खबर नहीं आई है, और फिर वो तुम्हें अचानक मिल जाता है। तुम्हारी प्रसन्नता का परावार नहीं हो रहेगा। दुख जितना गहरा, प्रसन्नता उतनी ही ऊंची, और प्रसन्नता चूंकि टिकती नहीं है, इसलिए उसे अंततः फिर दुख बन जाना है। जिन्हें प्रसन्न चाहिए, जिन्हें प्रसन्नता चाहिए, चाहिए होती रहती है, उनके लिए एक साधारण सा नुस्खा है, एक साधारण सा उपाय है, अपने आप को खूब दुखी कर लो, थोड़ी ही देर में खुश होना ही पड़ेगा। ये अनिवार्यता कंडीशन है। कोई सतत दुखी नहीं रह सकता है। दुख को पलट कर सुख बनना ही पड़ेगा, और कोई सतत सुखी नहीं रह सकता है। सुख का अंत दुख में ही होगा। आनंद है सुख दुख के चक्र से मुक्ति। आनंद क्या है? तो आनंद जो है वो सुख और दुख के चक्र से मुक्त है। तुम न अब सुख में सहारा खोज रहे हो और न दुख के दरिया में डूबे जा रहे हो। सुख आता है, दुख आता है, दोनों आते हैं, चले जाते हैं। तुम दोनों के प्रति निरपेक्ष हो, दोनों का स्वागत कर रहे हो, दोनों के लिए द्वार खुले हैं, उनके आने के लिए और उनके जाने के लिए भी। सुख आया कर लिया, सुख का अनुभव, दुख आया कर लिया, दुख का अनुभव। तुम उन्हें रोक भी नहीं रहे हो कि हमें दुख नहीं होना है, हमें सुखी नहीं होना है, और हम उन्हें बांध भी नहीं रहे हैं। अब सुख आया है तो टिका रहेगा, जाता है तो ठीक है, जाए। तो विद्यार्थियों, यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा, लगभग पाँच मिनट का ये सुख आनंद की बात थी। इसमें क्लियर ये हुआ कि प्रसन्नता और आनंद में बड़ा अंतर है। आनंद हमेशा व्यक्ति सुख और दुख दोनों में आनंद रह सकता है, किंतु प्रसन्नता का एक कारण है, प्रसन्नता हमेशा सुख के साथ जुड़ी रहती है, दुख के साथ प्रसन्नता कभी भी नहीं रहती है। अब बात करते हैं Ashtanga Yoga, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि के बारे में।
योग के प्रसिद्ध ग्रंथ पातंजलि योग दर्शन में योग के बारे में विस्तृत जानकारी मिलती है। योग शशि वृत्ति निरोध यानी मन की वृत्तियों पर नियंत्रण करना ही योग है। भगवान श्री कृष्ण भी गीता में एक स्थान पर कहते हैं, योग कर्मेशु कौशलम, यानी कर्मों में कुशलता ही योग है। अष्टांग योग वह है जो चित्त के अज्ञानी रूपी प्रवाह को स्थिर कर ज्ञान रूपी प्रवाह की ओर ले जाए। इसके लिए अष्टांग योग के अभ्यास की जरूरत है। अष्टांग योग के योगांग यानी आठ आठ पॉइंट आपको याद रखना है। यम, पहला यम है, दूसरा नियम है, तीसरा आसन है, चौथा प्राणायाम है, पांचवा प्रत्याहार है, छठा धारणा है, सातवां ध्यान है और आठवां समाधि है। इनका सीक्वेंस आपको याद रखना है। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान तथा समाधि। बात करें कि अष्टांग योग के पहले अंग यानी कि यम के बारे में, हम वह नियम जो व्यक्ति को समाज में नैतिक तरीके से रहना सिखाता है। यम, यम ऊपर में धातु शब्द से उत्पन्न है, जिसका अर्थ होता है निवृत्त होना। इस तरह से यम के अंतर्गत भी पांच नियमों को बताया गया है, जो कि इस प्रकार है। पहला नियम अहिंसा, अहिंसा प्रतिष्ठायात नितित वैराग्य, यानी कि अहिंसा की बात की गई। किसी को बिना कारण हानि पहुंचाना हिंसा कहलाता है। ऐसे में पूरे मन, वचन और कर्म से ये कोशिश करना है कि हम किसी को नुकसान ना पहुंचाएं, फिर चाहे वह शब्दों से हो, शारीरिक हो या फिर मानसिक हो। इसे ही हम यम का पहला नियम अहिंसा कहते हैं। यम का दूसरा नियम सत्य। बात आती है दूसरे नियम के बारे में, बात करते हैं हम लोग सत्य के बारे में। सत्य, सत्य प्रतिष्ठाय क्रिया फलम क्षय वश्यम, यानी मन, वचन और कर्म से सत्य का पालन करना और मिथ्या का त्याग करना ही सत्य कहलाता है। सच्चे मन से आप जो भी कर्म करें वह आपको सबसे अच्छा फल देगा, साथ ही आपके आसपास के वातावरण को भी सत्य और फलदायी बनाता है। तीसरा नियम है अस्तेय। अस्तेय यानी कि मन में किसी भी प्रकार का चोर या द्वेष न होना। जब आप मन, वचन, कर्म से किसी चीज का हनन न करने, किसी से भी अनैतिक तरीके से उसकी वास्तु विशेष को नहीं पान, पाना चाहते हैं तो वही अस्तेय है। चौथा नियम है ब्रह्मचर्य। कई लोग ब्रह्मचर्य को लेकर भ्रमित होते हैं। उन्हें लगता है कि ब्रह्मचर्य का मतलब किसी तरीके का शारीरिक संबंध नहीं बनाना होता है, लेकिन पुराणों और योग दर्शन में यम नियम के अनुसार ब्रह्मचर्य का अर्थ इसमें बहुत अलग है। ब्रह्मचर्य का अर्थ है मन, वचन और कर्म से यौन संयम या मैथुन का त्याग करना। शरीर की इंद्रियों से हम कहते हैं कि पीते हैं, देखते हैं या करते हैं, किसी भी चीज़ का उपयोग उतना ही करें जितनी की ज़रूरत हो। ऐसे में इंद्रियों को किसी चीज़ का आदि न होने देना असल में ब्रह्मचर्य होता है। आखिरी नियम यानी पांचवा नियम, अपरिग्रह। अपने स्वार्थ के लिए धन, संपत्ति और भोग सामग्री में संयम न करना परिग्रह है और इसका अभाव अपरिग्रह है। अपरिग्रह ये बताता है कि Ashtanga Yoga करने वालों को कुछ भी जरूरत से ज़्यादा जमा नहीं करना चाहिए। धन या भौतिक वस्तुओं को संचित नहीं करना चाहिए। विद्यार्थियों, यम Ashtanga Yoga के यम के बारे में हमने बात करी है। इसके बाद में Ashtanga Yoga के पांचों नियमों का आप सीक्वेंस जरूर याद रखिएगा। अब इसमें थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन है, कर्मयोग, भक्ति योग, ज्ञान योग की जीवन में स्वेच्छानुसार निरंतरता, इसको हम देखेंगे। इसके बाद हम लोग 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की ओर चलेंगे। बात करते कर्मयोग। कर्मयोग क्या है? तो गर्भ में पहली सांस से लेकर आखिरी सांस तक मानव शरीर कार्य करता है। कर्म इसके साथ जुड़ा हुआ है। श्वसन, हृदय की धड़कन, मस्तिष्क के कार्य, गति आदि कर्म है। इसमें कर्ता, करण, मकसद और साधन, कर्म, कार्य, कर्म कार्य गतिविधियां, पेशा कार्य, श्रम निष्पादन और कर्म संग्रह, कर्मों का संग्रह शामिल है। कर्म के तीन प्रकार हैं, याद रखिएगा। कर्म के तीन प्रकार हैं। संचित कर्मों में सात्विक, राजसिक और तामसिक कर्म शामिल हैं, जो पिछले कई जन्मों से किए जाते हैं। जब भी व्यक्ति में ने मनुष्य के रूप में जन्म लिया हो, शुभ अशुभ, पुण्य पाप, रोग व्याधि, शारीरिक दोष, तृप्ति कष्ट, सुख दुख, यौन इच्छा पूर्ति, हानि, लाभ आदि के रूप में नष्ट होना पड़ता है। संचित कर्मों का प्रभाव दिखावा के रूप में होता है। विधाता यानी कि ब्रह्मा और धर्म यानी कि सूर्य के पुत्र के आदेश के अनुसार होता है। करोड़ों जन्म कल्पों में उनका सामना हुए बिना उनका लोभ नहीं होता है। निकलने का कोई रास्ता नहीं है, उनका सामना तो करना ही होगा। ज्ञान योग के बारे में बात करते हैं हम लोग। ये हुआ हमारे कर्म योग के बारे में ज्ञान योग। भगवान श्री कृष्ण ने अपने चचेरे भाई और गुरु बृहस्पति के शिष्य उद्धव जी को ज्ञान योग का वर्णन दिया है, जैसा कि भीष्म पितामह ने अपनी मृत्युशैया पर युधिष्ठिर को बताया था। अब ज्ञान योग क्या है? आत्मज्ञान, त्याग यानी कि वैराग्य, विज्ञान, आस्था यानी कि श्रद्धा और भक्ति से भरा है। प्रकृति द्वारा उत्पन्न लक्षण प्रकृति के भीतर ही परस्पर क्रिया कर रहे हैं। समस्त क्रियाकलाप इंद्रियों में हो रहे हैं। इसके 28 यानी 28 अवयव तत्व विभाजन हैं, अर्थात पांच इंद्रियां, कान का काम है सुनना, त्वचा का काम स्पर्श करना, आँख का काम देखना, जीभ का काम है स्वाद को टेस्ट करना और नाक का काम है गंध लेना। पांच कार कर्मेंद्रियां हैं हमारे शरीर में, पांच कर्म इंद्रियां हैं, अर्थात गुदा, गुदा का काम है उत्सर्जन करना, पेनीस मूत्र उत्सर्जन करना, हाथ का काम है कर्म करना, पैर का काम है चलना और मुख का काम है अच्छी वाणी आपके मुंह से निकलना। मनुष्य के पांच अंग हैं जिनमें ज्ञानेंद्रिया और कर्मेंद्रियों के सभी गुण हैं। मन और हृदय मिलकर निर्णय लेते हैं उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। प्रकृति, कर्ता, पुरुष, भक्त कर्ता, महत्व, परम, अहंकार, इदम अहंकार, अति अहंकार। जैसे मैं हम बोलते हैं मैं, मेरा, मैं, अभिमान वाले शब्द हैं। पंचतंत्रात्मक जल, वायु, आकाश, पृथ्वी, तेज, वैराग्य, त्याग, अस्वीकार, विज्ञान, अनुसंधान, खोज और श्रद्धा, आस्था, भक्ति। टोटल महाभूत भी पांच होते हैं, ध्यान रखिएगा। दिव्य, अनंत भक्ति योग और भक्ति गुण। आगे बात करते हैं, परमात्मा को निकटतम आठ गुणों से युक्त किया जा सकता है। कौन कौन से? अहिंसा, इंद्रिय संयम, संयम, क्षम, दम, ध्यान और सत्य। अहिंसा, इंद्रिया का काम क्या है? इंद्रियों पर नियंत्रण। क्षमा का काम क्या है? क्षमा करना। दया का काम क्या, क्या है? सभी जीव जंतुओं पर दया करना है। क्षमा का काम क्या है? तो आत्मज्ञान, जुनून की अनुपस्थिति, मन की शांति, विश्राम के माध्यम से। और दम का काम क्या है? इंद्रियां, कामुकता, जुनून, वैराग्य, उपकरणों, भावनाओं पर संयम करना। ध्यान का काम क्या है? चिंतन करना। और सत्य है सर्वत्र संभाव, सच्ची दिव्यता का अनुभव, दर्शन करना। तो विद्यार्थियों, ये तो था थ्योरेटिकल पोर्शन, लगभग पंद्रह मिनट का हम लोगों ने डिस्कस किया। अब हम बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ, यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की ओर चलते हैं। विद्यार्थियों, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, ज्ञान मीमांसा दर्शन शास्त्र की वह शाखा है जो कि सिद्धांतों से संबंधित है। कौन से सिद्धांतों से संबंधित? ज्ञान के सिद्धांतों से संबंधित है। प्रश्न क्रमांक दो, वर्गहीन समाज के निर्माण की वकालत किसने की थी? तो कार्ल मार्क्स ने की थी। किसने की थी? कार्ल मार्क्स ने की थी। प्रश्न क्रमांक तीन, वेद हमें सिखाते हैं कि सृष्टि बिना शुरुआत और अंत के बिना है। सृष्टि बिना शुरुआत और अंत के बिना है। प्रश्न क्रमांक चार, छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार भारतीय संविधान में शामिल किया गया है, तो धारा इक्कीस ए के अंतर्गत शामिल किया गया है। प्रश्न क्रमांक पाँच, शिक्षा का समाजशास्त्र है, तो शिक्षा संस्थानों में शामिल सामाजिक प्रक्रियाओं का विश्लेषण। प्रश्न क्रमांक छः, स्कूल मूल रूप से सामाजिक संस्थाएं हैं, जैसे वे भावी पीढ़ियों में हमारे सांस्कृतिक के मूल्यों को सुरक्षित और स्थापित करते हैं। प्रश्न क्रमांक सात, मौजूदा सामाजिक प्रथाओं को बदलने में विज्ञान और प्रौद्योगिकी का उपयोग को कहा जाता है आधुनिकीकरण। प्रश्न क्रमांक आठ, रिक्शा चालक का बेटा संघर्ष करता है और इंजीनियर बन जाता है, यह एक उदाहरण है किसका? सामाजिक गतिशीलता का। प्रश्न क्रमांक नौ, शिक्षा में अवसर की समानता का तात्पर्य है कि प्रत्येक छात्र अपनी योग्यता और रुचि के अनुसार सुविधाएं प्राप्त करता है। प्रश्न क्रमांक दस, बी एफ स्किनर के अनुसार बच्चों में भाषा का विकास किसका परिणाम है? तो नकल और सुदृढ़ीकरण का परिणाम है। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, व्यक्तित्व का आत्म सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो रोजर ने प्रतिपादित किया। प्रश्न क्रमांक बारह, निम्नलिखित में से कौन प्रकृतिवादी जांच की विशेषता नहीं है? तो सामान्यीकरण। प्रश्न क्रमांक तेरह, भारतीय दर्शन शास्त्र परंपरा के कितने भाग है? तो दो भाग है। प्रश्न क्रमांक चौदह, नास्तिक दर्शन शास्त्र कौन से हैं? तो चार्वाक दर्शन, जैन दर्शन और बौद्ध दर्शन, अर्थात उपयुक्त सभी, ये नास्तिक दर्शन है। योग, प्रश्न क्रमांक पंद्रह, योग दर्शन में प्रतिष्ठित करने के लिए श्रेय किसको जाता है? तो महर्षि पतंजलि को जाता है। प्रश्न क्रमांक सोलह, वेदांत दर्शन का अंतिम सार क्या है? तो ब्राह्मणों का चिंतन, अरण्यों का चिंतन और उपनिषदों का चिंतन, अर्थात उपयुक्त सभी। प्रश्न क्रमांक सत्रह, न्याय का तात्पर्य है उचित और वांछनीय सत्य और कैवल्य प्राप्ति, अर्थात उपयुक्त दोनों। प्रश्न क्रमांक अठारह, मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है? तो निर्विकल्प समाधि और कैवल्य की प्राप्ति, अर्थात उपयुक्त दोनों। प्रश्न क्रमांक नौ, जैन दर्शन में पृथ्वी को कितने तत्वों से बना माना गया है? तो चार तत्वों से। प्रश्न क्रमांक बीस, बौद्ध दर्शन का सार क्या है? तो दुख है, दुख का कारण है, वह दुख शांत है और दुख दूर करने के उपाय है, अर्थात उपयुक्त सभी। प्रश्न क्रमांक इक्कीस, तत्व मीमांसा में कितने तत्वों की विवेचना प्रस्तुत किया गया है? तो संचार के मूल तत्व और मानव के मूल तत्व। प्रश्न क्रमांक बाईस, मन के अंगों को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो तीन अंगों में बांटा गया है। प्रश्न क्रमांक तेईस, गीता में भक्ति का मार्ग किसे बताया गया है? तो ज्ञान को, भक्ति को और कर्म को, अर्थात उपयुक्त सभी को। प्रश्न क्रमांक चौबीस, योग जीवन आत्म का मिलन है, यह परिभाषा किसने बताई है? तो वेदांत में बताई गई है। प्रश्न क्रमांक पच्चीस, योग में किन शक्तियों का विकास किया जाता है? तो शारीरिक, मानसिक और सभी प्रकार की शक्तियों का विकास किया जाता है, अर्थात उपयुक्त सभी। प्रश्न क्रमांक छब्बीस, योग वह प्राचीन प्रथ है जो व्यक्तियों को अंधेरे से प्रकाश में लाता है, परिभाषा किसकी है? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन की है। प्रश्न क्रमांक सत्य सत्ताईस, भक्ति योग में किन बातों को बल दिया जाता है? तो श्रद्धा पर, समर्पण और आस्था पर, अर्थात सभी पर। प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, सांख्य योग का शाब्दिक अर्थ क्या है? ज्ञान। प्रश्न क्रमांक उनतीस, सांख्य में कितने तत्वों का समावेश है? पच्चीस। प्रश्न क्रमांक तीस, यम योग साधना का कौन सा सोपान है? तो प्रथम सोपान है।
प्रश्न क्रमांक इकतीस, यम का अर्थ किस प्रकार के संगम से लगाया गया है? तो मन के, वचन के और कर्म के, अर्थात उपयुक्त सभी के। प्रश्न क्रमांक बत्तीस, पुरुष और पुरुष में, पुरुष और पुरुष में विशेष के बीच में क्या का माध्यम क्या है? तो प्रकृति। प्रश्न क्रमांक तैंतीस, संत व योगी मोक्ष प्राप्ति हेतु कौन सी क्रियाएं करते हैं? तो ध्यान, तप और साधना, अर्थात उपयुक्त सभी। प्रश्न क्रमांक चौंतीस, जिन साधनाओं को अपनाकर आत्मा की सिद्धि और मोक्ष की प्राप्ति होती है उसे लोग क्या कहते हैं? जैन धर्म कहते हैं। यह परिभाषा जैन धर्म की है। प्रश्न क्रमांक पैंतीस, मुख्य उपनिषदों की संख्या कितनी है? तेरह। मन को एकाग्रता के साथ एक विषय पर लगाना क्या कहलाता है? ध्यान कहलाता है। प्रश्न क्रमांक सैंतीस, प्रकृति किस प्रकार के गुणों से परिपूर्ण है? व्यक्त और अव्यक्त, अर्थात उपयुक्त दोनों। प्रश्न क्रमांक अड़तीस, योग के कौन से आधार महत्वपूर्ण माने गए? तो सामाजिक और नैतिक, अर्थात उपयुक्त दोनों। प्रश्न क्रमांक उनचालीस, अष्टांग योग का प्रथम अंग हमने पढ़ा था, आठ आपको अंग बताया गया, उसमें से थर्टी नाइन पे का आंसर हो जाएगा यम। यम द्वारा योगी के मन में कौन से भाव उत्पन्न होते हैं? तो शुभ भाव और आंतरिक भाव, अर्थात उपयुक्त दोनों। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, पाणिनि के अनुसार योग शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई है? तो युजिर योग है, युज समाधो और युज संयमने, अर्थात उपयुक्त सभी। फोर्टी टू, योग शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई? तो युज धातु से हुई है। फोर्टी थ्री, योग के अधिवक्ता किसे माना गया? तो हिरण्यगर्भ को माना गया है। योग के प्रारंभ करने का जिक्र निम्न में से किस ग्रंथ में है? तो श्रीमद् भागवत गीता में है। प्रश्न क्रमांक पैंतालीस, सृष्टि के प्रारंभ में भगवान ने योग का उपदेश किसको दिया था? तो सूर्य को दिया था। किसको? सन को, सूर्य को दिया था। फोर्टी सिक्स, योग सूत्र की रचना किसने की? तो महर्षि पतंजलि ने की। फोर्टी सेवन, आयुर्वेदिक के अनुसार इनमें से कौन सा स्वास्थ्य का लक्षण है? तो धातु की साम्य अवस्था तथा शरीर से मल निष्कासन एवं मन, इंद्रियों और आत्मा की प्रसन्नता। प्रश्न क्रमांक फोर्टी एट, मनोमय कोश में क्लेशों के जमाव के कारण रोग का सूक्ष्म स्वरूप जन्म लेता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे आधि कहते हैं। निम्न में से कौन सी सामाजिक स्वास्थ्य की विशेषता है? तो अपनी भूमिका का सही निष्पादन करना, परिस्थितियों का उचित समायोजन और उत्तरदायित्व की पूर्ति तथा उपयोग सभी। प्रश्न क्रमांक पचास, अधि की उत्पत्ति होती है मानसिक स्तर पर। प्रश्न क्रमांक इक्यावन, अधि का अन्नमय कोश स्थूल शारीरिक स्तर पर बीमारी के रूप में प्रकट होने को क्या कहा जाता है? तो उसको व्याधि बोलते हैं। योग जीवन आत्मा का मिलन है, यह परिभाषा किसने दी? तो वेदांत में है। प्रश्न क्रमांक छप्पन, किस उपनिषद में ओंकार के चार चरणों का उल्लेख मिलता है? तो मंडूक उपनिषद में मिलता है। प्रश्न क्रमांक सत्तावीस, योग वशिष्ठ में निम्नलिखित में से किस पर बल दिया? तो ज्ञान योग पर। प्रश्न क्रमांक अट्ठावन, पुरुष और प्रकृति की निम्नलिखित में से किस दर्शन की दो अवधारणा है? तो सांख्य की अवधारणा है।
प्रश्न क्रमांक 59, निम्नलिखित में से कौन सी नाड़ी दस मुख्य नाड़ियों में शामिल नहीं है? तो कूर्म नाड़ी। कौन सी नाड़ी? कूर्म नाड़ी शामिल नहीं है। तो प्रश्न क्रमांक साठ, योग वशिष्ठ के अनुसार निम्नलिखित में से ज्ञान भूमिका के अंतर्गत नहीं है तो सद्भावना। प्रश्न क्रमांक इकसठ, प्रश्नोपनिषद के अनुसार मनुष्य को विभिन्न लोकों में ले जाने का कार्य कौन करता है? तो उदान वायु करता है। प्रश्न क्रमांक बासठ, श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार किस कारण से योग सिद्ध नहीं होता है? तो युक्तिपूर्वक कर्म से। प्रश्न क्रमांक तिरसठ, ईशोपनिषद के अनुसार अमृतता की प्राप्ति का उपाय क्या है? तो विद्या। इसके बाद विद्या रहेगी, वो अमृतता की प्राप्ति कर लेता है। चौसठवा, धारणा सूच योगम योग्यता मनस किसका परिणाम है? तो प्राणायाम का। पैंसठवा, दुष्ट श्रविक श्रविक विषय वितृष्णा किसका विशेष गुण है? तो वशीकरण वैराग्य क्या। प्रश्न क्रमांक छाछठ, पतंजलि के अनुसार हे हेतु निम्नलिखित में से किसका संयोग है? दृष्ट और दृश्य का। प्रश्न क्रमांक सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा परिणय मात्र में शामिल नहीं है? तो धारणा परिणाम। प्रश्न क्रमांक सिक्सटी एट, निम्नलिखित में से कौन से पूर्व जीवन का ज्ञान देने में समर्थ है? तो संस्कार संयम। सिक्सटी नाइन, अस्मिता का अभिप्राय क्या है? तो दृक और दर्शन शक्ति की एकात्मता है। प्रश्न क्रमांक सत्तर, योग सूत्र के अनुसार श्रवण की दैविक शक्तियां प्राप्त करने की विधि निम्नलिखित में से कौन सी है? तो श्रोत्र आकाश संबंध पर संयम। सेवेंटी वन क्वेश्चन, हटो हट प्रदीप कृष्णिका के अनुसार नदान नदानुसंधान अभ्यास के प्रारंभ में किस प्रकार की ध्वनि सुनाई देती है? तो मेघ की ध्वनि। प्रश्न क्रमांक बहत्तर, स्वात्माराम के अनुसार यम का कौन सा सर्वश्रेष्ठ है? तो मिताहार। तिहत्तरवा, स्वात्माराम के अनुसार योग साधना में मन किसके साथ निकट रूप से संबंध रखता है? तो प्राण के साथ। सूची आपको हमने मिला रखी है, उसको ध्यान रखिएगा। ध्यान योग मनोमूर्छता मुद्रा, नाद योग शांभवी मुद्रा, शक्ति योग खेचरी मुद्रा और राजयोग कुंभक। प्रश्न, किस ग्रंथ में आर्त, जिज्ञासु, अर्थार्थी और ज्ञानी के रूप में व्यक्तियों को चार प्रकारों के उल्लेख किया गया है? तो उसका नाम है श्रीमद् भगवत गीता। प्रश्न क्रमांक 76, राजयोग उसे कहते हैं जब व्यक्ति इच्छा शक्ति, दृढ़ संकल्प और निर्णय के बल पर अपनी ध्यान ईश्वर की अवधारणा पर केंद्रित करता है। 77, भक्ति योग वह है, भक्ति योग क्या है? तो भक्ति योग वह है जब योग पर आरूढ़ साधक श्रद्धा भावना, भक्ति भावना के माध्यम से भगवान से प्रेम करना शुरू कर देता है। 78, ध्यान योग और भक्ति योग में कौन सा मार्ग श्रेष्ठ है? तो ध्यान योग से हम केवल मन की शांति पा सकते हैं, लेकिन भक्ति योग से हम मन की शांति के साथ साथ पूर्ण मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं, इसलिए ध्यान योग से भक्ति योग को श्रेष्ठ माना गया है। 79, ध्यान योग और भक्ति योग में कौन सा श्रेष्ठ मार्ग है?
तभी हमने कहा भक्ति मार्ग सर्व मार्ग श्रेष्ठ माना गया है। इसमें सरलतम एवं संपूर्ण श्रेणी शरणागति जैसे साधनों की सहजता से परमेश्वर की प्राप्ति की जा सकती है। प्रश्न क्रमांक अस्सी, कौन सा मार्ग आध्यात्मिक मार्ग है? कर्म योग, ज्ञान योग या भक्ति योग? तो जहाँ कर्म, ज्ञान और भक्ति एक दूसरे के साथ अद्वैत में आ जाते हैं तो वहाँ से आध्यात्म की गहरी से गहरी यात्रा प्रति समर्पण घट जाती है। बाकी शुरुआत में इनमें से किसी एक के साथ ही आध्यात्मिक यात्रा की शुरुआत होती है। 81 योग किसे कहा गया है? आत्मा और परमात्मा को जोड़ देने वाली प्रक्रिया को योग कहा गया है। 82 योग अभ्यास में दो मार्ग कौन से हैं? तो एक भौतिक और दूसरा आध्यात्मिक। 83 मानसिक योग साधनाओं में तीन प्रमुख योग कौन से हैं? तो ज्ञान योग, कर्म योग और भक्ति योग। 84 श्री भगवान श्री भगवान बोले कि इस मनुष्य लोक में दो प्रकार से होने वाली निष्ठा मेरे द्वारा पहले कही गई है। उनमें ज्ञानियों की निष्ठा ज्ञान योग से याद रखिएगा और योगियों की निष्ठा कर्म योग से। तो कर्मयोग किससे संबंधित है? योगियों से, और ज्ञान योग ज्ञानियों से। 85 कर्म योग के बारे में बात करते हैं तो कर्म योग क्या है? तो गतिविधियों के परिणामों से जुड़े बिना व्यक्ति को कर्तव्य के रूप में कार्य करना चाहिए, क्योंकि आसक्ति के बिना काम करने से व्यक्ति को परम की प्राप्ति होती है। 86 भक्ति योग, यह भक्ति पर जोर देता है। एक भक्ति को सही ज्ञान का ईमानदार और निरंतर साधक होना चाहिए। गीता पूर्ण वास्तविक यानी ब्राह्मण की उपनिषदिक अवधारणा को अपनाती है। यह अमूर्त और व्यक्तिगत ब्रह्मा दोनों को सिखा सिखाती है और कृष्ण के रूप में। 87 ज्ञान योग, तो ज्ञान योग ज्ञान और ब्रह्मा के प्रत्यक्ष प्राप्ति और आत्मा को ब्रह्मा के साथ एक रूप में अनुभव करने का मार्ग है। यह ज्ञान उसकी मुक्ति के लिए एक आवश्यक गुण है जो उच्चतम स्तर पर आत्म प्राप्ति के लिए है। 88 योग शब्द का उद्यम किस धातु से हुआ? तो युज धातु से। 89 योग समाधि किसका कथन है? तो वेद व्यास का। 90 शरीर के मूल रूप से निम्न में से कौन से तीन गुण होते हैं जिनका संतुलन रहना अनिवार्य? तो कफ, वात और पित्त का। 91 निम्न में से कौन सा योग का तत्व या अंग नहीं है? तो अस्तेय, यम, नियम, प्राणायाम तीनों हैं। 92 अस्तेय योग के पहले अंग या तत्व के अंतर्गत आता है तो उसका अर्थ क्या है? तो चोरी न करना। 93 निम्न में से कौन सा आसन ध्यानात्मक आसन के प्रकारों के अंतर्गत नहीं है? तो मकरासन। 94 प्राणायाम के अंतर्गत रेचक का अर्थ क्या होता है? तो श्वास बाहर निकालना। किसी एक विचार पर बिना किसी रुकावट के ध्यान मग्न रहना ध्यान है, किसका कथन है? तो पतंजलि का। 96 अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना क्या कहलाता है? प्रत्याहार। योग सूत्र का प्रथम भाग क्या है? तो समाधि पाद। 98 एकाग्रता की शक्ति योग के माध्यम से संभव है।
तो विद्यार्थियों, ये था आपके FOUNDATION COURSE का तीसरा जो पेपर है, उस तीसरा पेपर की सेकंड यूनिट का पहले पार्ट का थ्योरेटिकल प्रश्नों के थ्योरी के साथ साथ में उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को हमने इस वीडियो के माध्यम से देखा। आई होप वीडियो लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।